नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक चौरसिया। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने पेटीएम पेमेंट्स बैंक के debit Card की डेली की ट्रांजैक्शन लिमिट को इंक्रीज कैसे कर सकते हो। तो अगर आपको भी पेटीएम पेमेंट्स बैंक का debit Card जो है मिला हुआ है और आप अपने debit Card की डेली की ट्रांजैक्शन लिमिट को अगर इंक्रीज करना चाहते हो तो आप बिल्कुल ही सही वीडियो को देख रहे हो, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव जो है अपने पेटीएम के debit Card की लिमिट को इंक्रीज करके दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप भी इंक्रीज करना चाहते हो तो उसके लिए आप अपने पेटीएम ऐप को ओपन कर लेना। पेटीएम ऐप को ओपन करने के बाद आप अपने पेटीएम ऐप को सबसे पहले लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में जो प्रोसेस बताने वाला हूं लिमिट को इंक्रीज करने का, वो मैं आपको अपडेटेड वर्जन में ही बताऊंगा। तो इसलिए आप अपने पेटीएम ऐप को अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद यहां से आप अपने पेटीएम बैंक वाले ऑप्शन में चले जाना। उसके बाद अपना पासकोड डाल के इसमें लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप यहां से थोड़ा नीचे चले आना। उसके बाद यहां पे आपको आपका पेटीएम पेमेंट्स बैंक का debit Card जो है मिल जाएगा। उसके ऊपर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज कार्ड का, यहां पे आप क्लिक कर देना। उसके बाद आपको यहां पे एक ऑप्शन मिल जाएगा पेमेंट सेटिंग का, तो यहां पे आप क्लिक कर देना। उसके बाद यहां पे आपको आपके ऑनलाइन पेमेंट्स की लिमिट जो है मिल जाएगी। जैसा कि आप यहां पे देख सकते हो, यहां पे आपको आपके debit Card की लिमिट जो है मिल जाएगी। तो इसको इंक्रीज करने के लिए आप यहां से इसको बढ़ा देना, जितनी भी लिमिट आपको करनी हो उतनी लिमिट यहां से आप सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहां पे जो भी लिमिट आपको रखनी हो, मेरा यहां पे तिरालीस हजार लिमिट है, तिरालीस हजार पांच सौ है, तो मैं इसको दो लाख कर देता हूं। उसके बाद करने के बाद नीचे से आप जो है सेव पे क्लिक कर देना। तो इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद आपके जो paytm Debit Card की लिमिट होगी वो यहाँ पे सेट हो जाएगी, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बस ऐसे करके आप बहुत ही आसानी से अपने पेटीएम पेमेंट्स बैंक के debit Card की ऑनलाइन ट्रांजैक्शन लिमिट को इंक्रीज कर सकते हो। जैसा कि आपने देखा, मैंने आपको लाइव जो है paytm Debit Card की लिमिट को इंक्रीज करके दिखा दिया। तो ऐसे करके आप भी इंक्रीज कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज यार वीडियो को लाइक करना, ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका मन करे तो आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो। Unique Offers Trick के नाम से हमारा Telegram Channel भी है, लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all.